गाउं के सिती और आवश्यक्ताओं को एविपीएस न्यूस के माध्यन से सरकार दक पहुचाने का सिलसिला जारी रखते हुए हमारी टीम जीलाम रोहा के ब्लोग धनोरा में सित मलेशिया गाउं पहुची इस समय महावीर सिंको गिरामबाशियों ने अपना प्रिधान चुनकरों ने यहां के विकास के जिम्मधारी सोपी हैं बरतुमान प्रिधान द्वारा गाउं में विकास कारे बहतर तरीके से कराया जा रहा है लगभग 4000 की अवादी वाला यह गाउं जिलामुख्याले से 22 किल मिटर दूर तो बहीं प्लॉक से इस गाउं के दूरी मात्व तीन किलो मिटर ही है लगभग 1500 वोटर वाले यह गाउं विकास के पत्पर अग्रिसित है गाउं की मोजुदा इस सिती से रूबरू होते हुए हमने पाया कि गाउं में लगभग 428 रासंकार धारक है बहीं पता कार्यों के की जाए तो बर्तुमान प्रधानद्वारा गाउं में पेजल आपुटी विविस्ता दुरुस्त रखने के लिए 25 हैंड़ लगवाई गए हैं वही 15 ओर हैंड़ लगवाने की सरकार से मांग है वहीं बिजली विविस्ता दुरुस्त रखने के लिए वह वह निर्मार कराया गया है एबी पीएस नियूज टीम से बात करते हुए वर्तुमान ग्राम प्रधान निक गाउं में सीसी टाइल्स रोड खटनजे पंचायद घर आंगनबाडी केंद्र प्रधान मंत्री अवास योजना के तहर साथ अवास तथा स्वच्छ भारत मितन के तहर स दूसित पानी गाउं के खेतों में खुला छोड़ दिया जाता है जिससे गाउं के कुछ लोगों की म्रत्य हो जाती है तथा कुछ लोग काफी बिमार है इस और ना तो सासन और ना ही प्रिसातन ध्यान देता है और्यां मलेशिया से अरोज में जो है अमारी समस्या को सुनने वाला तो कोई है किसी भी समस्या को एक बताय को बिद्धायक कादे में तो जितने जिले की समस्या होती है offenders 11 member होने चाहिए और जितने बिधायक M.P.S.O.R. जितने हैं उस हर छेत्र वाई उसे बाड़ देना चाहिए और इनकी समस्या को जमीनी तो को देखता है नहीं सब आसमानी देखने वाले लोग है जितने राष्टे, नाली, खरंजे, गाउं में गंद की इसे अधिकारियों से कहते कहते तक जाते हैं सब काग जो मैं करने वाले हैं बही यतने पत्रकार हैं वो भी सब जो पैसे वाले लोग अभी कहने लगे हैं देविंदर नाकपाल आजाए, कमर सिंग तमर आजाए तो उनकी सब समस्यों पेपर भर के फैक देंगे छोटे-छोटे लोग सही बात को कितनी किली मचाए तो उनकी कोई सुनने वाला नहीं अधिकारी पैसे दे देंगे अपना वह अपना पीशे उले के लोट जाते हैं तो हमारे गाओं की समस्यों का समधान करवो और नहीं होता है तो हम लड़ने के लिए तयार बैटें हम संग्ठन के साथ इतने जबड़ जस्त होके लड़ेंगे कि मारने से अटेंगे अगर जमीनी लड़ाई लड़ी जाएंगे अब जमीनी से कम चलेगा आसमानी से नहीं अधिकारी भी आसमानी लड़ रहें और नेता जितने बनते हैं सब आसमानी बनते हैं यहां पर हमारे गाव में जो है सुगर मिल भी है मलीशा के अंदर हमारे गाव में तो यह मील वाले ने भी हमारे यहां ग्राम समाज की जो है काफी बूमी आतिया रखी है अबैद रूप से और हम अधिकारियों से कई बार इस चीज के कंपलेंड कर चुके हैं लेकिन कोई करने की जो सुनता नहीं है कोई आने का परियास करता है तो उनको में पर दंपर फिरबंदन पैसे देता है मिल के उनसे जो है और मतलब उनको रोख लिया जाता है अधिकारी और मील की बज़े से हमारे यह पानी खराब हो चुका जिससे आए दिन कोई ने कोई लोग है पीलित हो रहे हैं, काफी कई द्रेट हो चुकी है पिछले, तो 3-4 बरसे में बहुत तेजी आई गया है.